Hi friends, we are going to solve this question. Question देखते हैं। The angles of a quadrilateral are in the ratio 3 ratio 5 ratio 7 ratio 9 ratio. Find the measure of each of these angles. कह रहा है कि quadrilateral के एंगल जो है, जो भी quadrilateral का एंगल है वह क्या है, रेशियो में है। 3 ratio 5 ratio 7 ratio 9 के रेशियो के फॉर्म में जो भी quadrilateral के 4 एंगल जो है वह क्या है, रेशियो के फॉर्म में है। अब आपको क्या बताना है कि उसका, उस जो एंगल है उसका एक्चुअल वैल्यू मीन्स उसकी मेजर फाइंड आउट करनी है। ठीक है, तो देखो एक बात समझो कि एंगल जो है वो भी तो कोई नंबर है, तो एक्चुअल वैल्यू से हम रेशियो में डैट मीन्स सिंपलेस्ट फॉर्म में कैसे आ जाते हैं? किसी ना किसी जो होता है सेम नंबर से इस सारे जो भी हमारा एंगल होगा उसको क्या किया, एंगल को फोर एंगल को फोर चारों के चारों एंगल को किसी सेम नंबर से क्या किया होगा, डिवाइड किया गया होगा, तब जाके वह जो ओरिजिनल से सिंपलेस्ट फॉर्म आ गया, डैट मीन्स रेशियो में आ गया। अगर सेम उसी नंबर से जिस नंबर से उस एंगल चारों एंगल को फोर एंगल्स को डिवाइड किया गया होगा, अगर उसी, उसी नंबर से अगर हम फिर मल्टीप्लाई कर दें ये सारे रेशियो में, तो क्या, क्या, क्या जो है ये सारे रेशियो फिर से एंगल में, एक्चुअल एंगल में कन्वर्ट हो सकते हैं? ऑफ कोर्स। क्यों? क्योंकि ये सारा रेशियो है, क्योंकि इसको सेम जो भी हमारा एक्चुअल वैल्यू है उस एक्चुअल वैल्यू में सेम नंबर से डिवाइड किया गया तो रेशियो में कन्वर्ट हो गया। उसी सेम नंबर से अगर सारे रेशियो मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा जो है यह रेशियो से एक्चुअल वैल्यू में कन्वर्ट हो जाएगा। तो मान लेते हैं कि वह एक्चुअल वैल्यू को, एक्चुअल एंगल को एक्स से डिवाइड किया होगा, तो हम क्या करें, सारे को एंगल में कन्वर्ट करने के लिए, रेशियो से एंगल में कन्वर्ट करने के लिए सारे को, सारे एंगल को हम क्या चीज़ से मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, एक्स से मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं। तो देखो, तो हमारा देखो एंगल क्या होगा, let, let the, let the measure, let the measure of angle, angles of the given quadrilateral, quadrilateral be कितना होगा, थ्री एक्स, थ्री के साथ multiply three x degree, five x degree, seven x degree, nine x degree. ठीक है, तो देखो आप ये भी जानते हो कि quadrilateral के चारों एंगल का सम कितना होता है, फोर एंगल का सम कितना होता है, थ्री सिक्सटी होता है। Sum of, sum of the angles, sum of the angles of the quadrilateral is 360 degree, ठीक है। तो देखो, तो हमारा एंगल क्या है, थ्री एक्स है, उसके बाद फाइव एक्स है, उसके बाद सेवन एक्स है, उसके बाद नाइन एक्स है। इस सारे एंगल को ऐड करेंगे तो हमारा 360 के इक्वल आ जाएगा। ओके, तो देखो three x plus five x कितना होगा, eight x, eight x plus seven x fifteen x, और fifteen x plus nine x कितना होगा, ट्वेंटी फोर एक्स हो जाएगा, ठीक है, equal to three sixty, then x equal to three sixty by twenty four. अब इसको क्या करें, हम थ्री से कैंसिल करें, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, और इसे थ्री से कैंसिल करें तो वन और थ्री टू जा आपका सिक्स हो जाएगा, एंड देन जीरो। अब इसे फोर के फोर टू जा एट, और इसे फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, एंड देन टू से ये आपका फिफ्टीन बार में कर निकल हो गया। तो एक्स जो हमारा क्या हो गया फिफ्टीन, ये एक्स जो होता है हमारा क्या हो गया, एक्स जो हमारा है फिफ्टीन, मतलब है कि जितना भी रेशियो है सारे रेशियो को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब जाके रेशियो जो है आपका एक्चुअल एंगल के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो देखो हमारा क्या था, थ्री एक्स था एंगल, थ्री एक्स डिग्री था, तो देखो थ्री इंटू एक्स की वैल्यू कितना है फिफ्टीन, तो फोर्टी फाइव हो गया, forty five degree. Then second है आपका फाइव एक्स है, है डिग्री, तो फाइव इंटू फिफ्टीन कितना हो गया, सेवेंटी फाइव डिग्री हो गया, ठीक है। उसके बाद है seven x degree, then seven into fifteen one zero five degree हो गया, ठीक है। देन उसके बाद नाइन एक्स डिग्री, तो nine into fifteen, nine into fifteen कितना हो गया आपका वन थर्टी फाइव डिग्री हो गया, ठीक है। तो यही सारा आपका डिग्री हो गया, जो कि अगर फिर से देखो फिफ्टीन फोर्टी फाइव डिग्री है, सेवेंटी फाइव डिग्री है, वन जीरो फाइव डिग्री है, वन थर्टी फाइव डिग्री है, ये सारा क्या है जो quadrilateral है, quadrilateral का चारों एंगल है, ठीक है, फोर एंगल्स है। अगर जो होता है, अगर हम सेम क्या करें, चारों एंगल को अगर फिफ्टीन से डिवाइड कर देंगे तो फिर से हमारा क्या आ जाएगा, थ्री, थ्री आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, सेवन आ जाएगा, नाइन होगा, मतलब इस एंगल का ये सिंपलेस्ट फॉर्म है, ठीक है। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.